आइए क्लास अब एक PSV सॉल्व कर लेते हैं। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि according to the VSEPR theory XeF4 की शेप क्या होगी। तो चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि XeF4 एक AB4E2 टाइप का मॉलिक्यूल है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर कोई molecule AB4E2 type का होता है तो इसका मतलब यह है कि वहाँ पर दो लोन पेयर्स हैं और उनको हम मैक्सिमम डिस्टेंस यानी कि एक्सियल पोजीशंस पर रखते हैं। तो बाकी के चारों एटम्स ए के चारों तरफ इस तरह से अरेंज होते हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम इलेक्ट्रॉन पेयर्स की बात करें तो यहाँ पे बहुत क्लियर है कि यहाँ पर चार बॉन्ड पेयर्स हैं और दो लोन पेयर्स हैं। इसीलिए अगर हम XeF4 में इलेक्ट्रॉन पेयर्स के अरेंजमेंट को देखें तो वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। ज़ीनॉन यहाँ पर सेंट्रल एटम है जिसने फ्लोरीन के साथ चार सिंगल बॉन्ड फॉर्म किए हैं, इसलिए यहाँ पर चार बॉन्ड पेयर्स हैं और बाकी जो ज़ीनॉन के दो लोन पेयर्स हैं वो एक्सियल पोजीशन पर हैं। इस तरह से हमको जो अरेंजमेंट मिलता है वो है ऑक्टाहेड्रल और जो शेप है वो होती है स्क्वायर प्लेनर शेप। तो हम कह सकते हैं कि according to VSEPR theory xenon tetrafluoride की जो शेप होगी वो होगी स्क्वायर प्लेनर शेप।